कि लोटस आजवदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूं उत्पल चौधरी आज हम बात कर रहे हैं प्रेगनेंसी में एक्सराइज कब नहीं करना चाहिए मैं आपको बता रहूं गलत समय पर एक्सराइज करने के नुक्सान तो आई शुरू करता हूं आज का वीडियो लिकिनों से पहले बूला चाहूंगा चैनल को आपने अभी तक सब्क्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्क्राइब कर लें बैल आइकोन की घंटी बजा दें जि इस दोरान आपको खूब पानी पीना चाहिए साथ एक्सरसाइज और योगा अभ्यास भी करना चाहिए प्रेग्सिय में एक्सरसाइज करने से आप एक्टिव रहेंगी इससे आप कई तरह की जटेलताओं से भी अपना बचाओ कर सकते हैं लेकिन प्रेग्नेसी के कुछ प एक्सरसाइज कर सकते हैं लेकिन अगर आपको अस्तमा फिर्दरो डायबिटेज जैसी मिमारिया है तो इन इस्तितियों में एक्सरसाइज ना करें इसके अलाबा जीन महिलाओं को हाई बेट पेशर की समस्य है उन्हें भी एक्सरसाइज करने से परहिश करना चाहिए इन इस् अगर आपको प्रेंगन्दैशी के दरान हर थकान या कमजूरी बने रहती है तो आपको एक्सरसाइज करने से बचना चाहिए एक्सरसाइज करने से आपको जली थकान लग सकती है अगर आपको ज़्यादा या जल्ली ठकान हो जाती है तो exercise करने से बचे गर्वपात का इतिहास अगर आपका गर्वपात यानि मिस्क्रेस का कोई इतिहास रहा है तो इस इस्तिती में भी आपको अगर्वपात के इतिहास बली मैलाओं में exercise करने से दिक्कत बढ़ सकती है शबिस में सब्था के बाद आपको पेग्नेंसी के 26 में सब्था के बाद भी exercise नहीं करनी चाहिए दरसल इस दोरान प्ले सेंटा से जुड़ी परिशानी हो सकती है इसलिए आपको दूसरी तिम्हाई में आखरी दिनों में है भी exercise करने से बचना चाहिए बजाइनल ब्लीडिंग पेग्नेंसी के दोरान अगर आपको बजाइनल ब्लीडिंग हो रही है तो भी आपको एक्सराइज नहीं करने चाहिए अगर आपको यह श्राव है तो एक्सराइज ना करें इससे आपकी दिक्कत बढ़ सकती है अगर आपका गर्वा से ग्रीवा कम सबोर है कि जुद्वार्ब डेंशी है तो भी आपको एक्सराइज करने से बचना चाहिए रहेंकर चाहिए पहले जिसने में गलस समय पर एक्सराइज करने के नुक्षान कि आओ ДOLLर गेनशी में गलत तरीके से अठक प्वस्त शिसू को नुक्सान पहुंच सकता है प्रेगनसी में आपको पेट के बल लेट कर एक्साइज करने से बचना चाहिए है प्रेगनसी के दौरान आपको सिर्फ बॉक करना चाहिए इस स्थिति में तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के पर जुरू बताएं धन्यवाश्त